सिद्ध करें दो का वर्गमूल अपरिमेय संख्या है। तो ये सिद्ध करने के लिए कि जो दो का वर्गमूल है वो एक अपरिमेय संख्या है, मैं विरोधों द्वारा उपपत्ति का उपयोग करूंगा। तो हम ये मान लेंगे कि जो दो का वर्गमूल है वो अपरिमेय संख्या नहीं है। तो मैं यहां लिखता हूं कि हम ये मान लेते हैं कि जो दो का वर्गमूल है वो एक परिमेय संख्या है। तो चलो देखते हैं कि अगर हम ये मान लेते हैं कि दो का वर्गमूल एक परिमेय संख्या है तो हमें क्या मिलता है। तो परिमेय संख्या वह संख्या होती है जिसे हम दो पूर्णांकों के अनुपात के रूप में लिख सकते हैं। तो अगर हमने माना है कि दो का वर्गमूल एक परिमेय संख्या है तो इसे भी हम दो पूर्णांकों के अनुपात के रूप में लिख सकते हैं। तो मैं यहां लिखता हूं कि जो वर्गमूल है दो का, वो हम बराबर लिख सकते हैं दो पूर्णांकों के अनुपात के रूप में। तो मैं वो दो पूर्णांक ले लेता हूं ए और बी। तो यहां पर ए और बी दो पूर्णांक संख्याएं हो गई और ये हो गया उनका अनुपात। तो ए बटा बी यानी कि दो का वर्गमूल हो गई एक परिमेय संख्या। अब यहां पर मैं एक बात पे जोर डालना चाहूंगा कि ये जो ए और बी है इनका कोई भी समान गुणनखंड नहीं है। अगर वो हुआ भी होगा तो यहां पर हम ए और बी दोनों को ही उस समान गुणनखंड से विभाजित कर सकते हैं और इस तरह से हम ए और बी को छोटा छोटा और छोटा कर सकते हैं उस हद तक जब तक ए और बी का कोई भी समान गुणनखंड ना हो। तो ये बात यहां पे बहुत जरूरी है कि यहां पर हम मान रहे हैं कि ए और बी का समान गुणनखंड नहीं है। इसका ध्यान रखिए, ये हमें बाद में काम आएगी। तो चलो आगे बढ़ते हैं। तो यहां पर हमारे पास है दो का वर्गमूल बराबर है ए बटा बी के। चलिए मैं समीकरण के दोनों तरफ वर्ग ले लेता हूं। ये यहां पर हो जाएगा दो, जो बराबर होगा ए का वर्ग बटा बी का वर्ग, यानी कि ये हमें बराबर मिलेगा। यहां पर अगर हम दोनों तरफ बी के वर्ग से गुणा कर देंगे तो हमें ये मिलेगा, ये होगा दो गुणा बी का वर्ग बराबर होगा ए के वर्ग के। तो हमें मिल रहा है कि जो ए का वर्ग है वो बराबर है दो गुणा बी का वर्ग। तो ये मैं जरा यहां लिख लेता हूं कि हमें यहां मिला है कि जो ए का वर्ग है वो बराबर है दो गुणा दो गुणा बी का वर्ग। अब हमने ए और बी दो पूर्णांक संख्याएं ली थी, तो यहां पर बी एक पूर्णांक संख्या है, इसका जो वर्ग होगा वो भी एक पूर्णांक संख्या होगा और यहां पर गुणा है दो। अब किसी भी पूर्णांक संख्या को जब हम दो से गुणा करते हैं तो वो हमें एक सम संख्या ही मिलेगी, यानी कि जो ए का वर्ग है वो एक सम संख्या है। अब a का जो वर्ग है वो दरअसल होता है a गुणा a, तो यहाँ पर ये जो a गुणा a है ये भी एक सम संख्या है। अब ये है a गुणा a यानी कि एक ही संख्या को दो बार गुणा किया है और वो हमें सम संख्या मिल रही है। तो अब a जो है वो सम संख्या होगी या विषम संख्या होगी? तो अगर हम विषम संख्या गुणा विषम संख्या करेंगे तो हमें एक विषम संख्या ही मिलती है, लेकिन जब हम सम संख्या गुणा सम संख्या करेंगे तभी हमें एक सम संख्या मिलती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो a है ये एक सम संख्या है। तो मैं यहां लिखता हूं कि जो a है वो सम संख्या है। और अब अगर एक सम संख्या है तो मैं यहां लिख सकता हूं कि जो a है उसे मैं लिख सकता हूं बराबर दो गुणा किसी एक पूर्णांक संख्या के, समझो कि k। तो a बराबर दो के ये दर्शा रहा है कि जो a है वो एक सम संख्या है। चलो अब देखते हैं कि जो b है वो क्या होगी। तो यहां पर ये जो a है इसकी जगह हम रख देते हैं यहां पर ये दो के और देखते हैं कि हमें b क्या मिलता है। तो इस समीकरण में a की जगह दो के रखने पर हमें क्या मिलेगा, ये होगा दो गुणा दो गुणा हमारे पास है b का वर्ग जो बराबर है यहां a के वर्ग के, और a के जगह हमें रखना है दो के, तो ये हो जाएगा दो के का वर्ग। तो हमें यहां मिलेगा दो गुणा b का वर्ग बराबर होगा चार गुणा k का वर्ग। अब दोनों तरफ जब दो से विभाजित करेंगे तो हमें b का वर्ग मिलेगा। तो b का वर्ग हमें मिल जाएगा, ये होगा b का वर्ग जो बराबर होगा दो गुणा k के वर्ग के। अब k जो है वो हमने एक पूर्णांक संख्या ली थी, तो k का वर्ग भी एक पूर्णांक संख्या होगी, और किसी भी पूर्णांक संख्या को जब हम दो से गुणा करेंगे तो हमें एक सम संख्या मिलेगी, यानी कि जो b का वर्ग है वो भी एक सम संख्या है। तो जैसे हमें a का वर्ग एक सम संख्या मिली थी, उसी तरह से हमें b का वर्ग भी एक सम संख्या मिल रही है। तो यानी कि b गुणा b भी एक सम संख्या होगी, यानी कि b भी एक सम संख्या होगी। तो मैं यहां लिखता हूं कि जो b है वो भी एक सम संख्या है। तो a और b दोनों ही हमें सम संख्या मिल गई, लेकिन अगर a और b दोनों ही सम संख्या है तो a और b के बीच तो एक समान गुणनखंड है जो होगा दो, क्योंकि वो दोनों ही सम संख्याएं हैं। तो मैं कह सकता हूं कि दो जो है वो a और b दोनों का ही समान गुणनखंड है, या फिर मैं ये भी कह सकता हूं कि जो a और b हैं उनका एक समान गुणनखंड है। लेकिन ये क्या हो गया, हमने तो यहां माना था कि a और b का समान गुणनखंड नहीं है, और यहां पर हमें मिल रहा है कि a और b का समान गुणनखंड है। ये तो गलत बात हो गई। तो यानी कि जो हमने माना था वो गलत था, और अगर ये गलत था इसका मतलब दो के वर्गमूल को हम a बटा b नहीं लिख सकते, यानी कि यह भी गलत है जो हमने माना था कि दो का वर्गमूल एक परिमेय संख्या है, ये गलत है। तो इसका मतलब यह हुआ कि दो का जो वर्गमूल है वो एक अपरिमेय संख्या है। तो हमने इस तरीके से विरोधों द्वारा उपपत्ति से यह साबित कर दिया कि दो का वर्गमूल एक अपरिमेय संख्या है।